हलो प्रेंडेंस आप सभी को मेरा नमस्शिकार आज हम सर्षों का साः और मक्य की रोटी बनाने चल रहें तो सर्षों का शाः लिया था ही इस तरीके से बारीख बारीख सर्षों का साः नहीं काट ले रहें दो दwalk कि द्वार निया है इसको हम रख रहे हैं बाल होने के लिए टेहां कूकर में रखना है ताकि जल्दी हो जाया तो सारी सब्जी हम रख दे रहें 1CT लगा देंगे अधिक लास में पानी डालने हैं पानी ज्यादा नहीं डालेंगे अब यह वां सिटी लगा देंगे ताकि जल्दी से सब्सक्राइब जाएं लिगल जाएं कि यह देखिए वन सिटी हो गया है तो यह सब्जियां हमारी पक गई हैं इसको भम्थाली में निकाल लेते हैं ठंडा होने के लिए यह भम्थाली में इस तरीके से निकाल दें सब्जियों को कि यह देखिए सब्जी जो है ठंडा हो रहा है तो इसको भास से हम पानी निकालेंगे इस तरीके से इसको हम हाथ में लेंगे और इस तरीके इसे दबाके इसकी पानी जो हिस्ट्रा पानी है वह निकाल दे रहे हैं कि देखिए इतना इसमें पानी निकला है जो हम पानी डाले थे वह भी निकल गया है यह सुकी सुकी सब्जियां हो जा रहे हैं पानी निकालने के बाद इस तरीके से हम सभी सब्जियों को पानी निक लगांगे तो काही रख दिये हैं गरम हो रहा है इसमें सर्षो का तेल डालो है है आधा चमच जीरा यह लहसुन है और हरा मिर्च है दर बड़ा कुटा हुआ दो चमच लगभा लहसुन मिर्च ज्यादा डालने से स्वाद इसका बद्रक हम घिज दे रहे हैं ईसको अच्छी तरीके से परका लएंगे अब इसमें सर्षो का साग डाल रहे हैं ये दिखिए सर्षो का साग से जब भी बलाएं यह लोही के कराही में बनाएं सर्षो का साग बहुत ही स्वादिष्टे आता है अब इसमें हम लमक डालेंगे और इसको में अच्छी तरीके से लेंगे में इसमें निए यह थी आल दिया था सौर्णी बताना भूल गये इस सब्सेंट हैं छोके अब हम क्या किते हैं मक्र की रोठी बनाने की तैयारी करेंगे लिए इसमें फ़ोड़ा थौड़ा पानी लगांगे कि दो तोड़ा पानी डाल कि साऀए अच्छी तरीकस लगांगे कि देखें आटा इस तरीके से बराबर मसलते रहिए तकि आटा सौप्ट और मुलायम हो जाए लगभग 5-7 मिनिट तक हमको मसलना है हलका हलका पानी लगा के इस तरीके से बराबर हमने देखी मसला है तो यह आटा सौप्ट हो गया है इसका हम लोई बना रहे हैं यह लोई बन गई है इस तरीके से अगली से उपर उपर हम इसको कर दे-स पहते न और अच्छी तरी के से दबा कि इसको दिए हां से माना ले रहे हैं यह मैं गया है कि यह हमारा गरम है तौध यह हम डाल देते हैं को वैंस हम सब्सक्राइब हार और है अभी इस्कों पलट रहे हैं जो दो कर दो पल्ट दिए हैं तो तो इस कि यह देखिए हो गया दूसरी तरफ भी इसको हम सेखेंगे तो इसको पहले पीछे हलका सा सेख देते हैं उसके बाद कि ख़ड़ा करके हम चारों तरफ सेखेंगे इस देखिए हमारी मक्के की रोटी बन गई है इसी तरह हम और बना ले रहे हैं कि इस तरीके से यह सभी रोटियां हम खड़ा करके और चारों तरफ सेख दे रहें ताकि अच्छी तरीके से पक जाए यह मक्के की रोटी हमारी बन के रेडी हो गई है इसके साथ हम सर्सों का साग लगा दिये हैं देखिए मक्के की रोटी सर्सों का साग दोनों हमारा बन के तैयार हो गया है अगर हमारा तरीका पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक सेर सब्सक्राइब करिएगा सभी भाई बहनों को नमस्कार और धन्यवाद